नमस्कार, आप सभी का स्वागत है इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। तो साइनस कैंसर के कारण फ्रांस की रहने वाली 50 साल की एक महिला की नाक को काटना पड़ा। यह महिला अपनी कटी हुई नाक के कारण 8 साल से घर के बाहर नहीं निकली थी। डॉक्टर्स ने उसके हाथ पर एक नाक को विकसित किया और उसे महिला के चेहरे पर लगा दिया है। मेडिकल साइंस ने काफी तरक्की कर ली है। Kidney transplant, heart transplant, liver transplant के बारे में तो आपने काफी सुना होगा, जिसमें ऑर्गन खराब होने पर डॉक्टर्स उसकी जगह दूसरा ऑर्गन लगा देते हैं। लेकिन हाल ही में काफी अजीबोगरीब मामला सामने आया है, जिसमें डॉक्टर्स ने एक महिला के हाथ पर ही नाक उगा दी और फिर उसे महिला के चेहरे पर लगा दिया। हालांकि ये मामला मेडिकल साइंस के लिए बड़ा नहीं है, लेकिन ऐसे काफी कम ही मामले सामने आते हैं। डॉक्टर्स ने हाथ पर नाक उगाने के लिए एक खास तकनीक का सहारा लिया था, जिस कारण इस प्रोसेस में काफी लंबा समय लगा। एक रिपोर्ट के मुताबिक ये मामला फ्रांस का है। फ्रांस की कैराइन को 2013 में साइनस कैंसर हो गया था। इस कारण उन्हें केमोथेरेपी एंड रेडियोथेरेपी दी गई। उन्हें कैंसर से तो छुटकारा मिल गया, लेकिन डॉक्टर्स ने उनकी नाक के कुछ हिस्से को काट दिया था। डॉक्टर्स ने स्किन ग्राफ्ट टेक्निक के से नाक टिश्यूज को रिप्लेस करके ने की कोशिश की थी, प्रोस्थेटिक नाक लगाई, लेकिन हर कोशिश असफल रही। इसके बाद उन्होंने घर से निकलना बंद कर दिया और पिछले करीब आठ साल से वह घर पर ही थी। तो 3D printed biomaterial technique का यूज कुछ समय पहले डॉक्टर्स ने किया था और कैराइन को सजेशन दिया कि वह उसकी नाक को दोबारा विकसित कर सकते हैं। इसके बाद महिला का कैंसर का इलाज कराने से पहले डॉक्टरों ने 3D printed biomaterial technique का यूज करके एक कस्टमाइज्ड नाक तैयार की। इसके बाद उसे दो महीने तक बर्फ में रख रखा गया और उसके बाद नाक जब अपने सही आकार में आ गई तो उसे महिला के हाथ के अंदर ट्रांसप्लांट कर दिया गया, क्योंकि यहाँ की त्वचा बहुत पतली होती है। डॉक्टर के मुताबिक महिला ऑपरेशन के लिए काफी उत्सुक थी। नाक के पूरी तरह डेवलप होने के बाद नाक और चेहरे की ब्लड वेसल्स को जोड़ने के लिए माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल किया गया। जो स्किन बदली गई थी उसके लिए उसकी थाई की स्किन का प्रयोग किया गया था। महिला 10 दिन हॉस्पिटल में रही और उसके बाद वह घर चली गई। डॉक्टर ने आगे कहा, महिला की सफलतापूर्वक दो सर्जरी कर दी गई है, जिससे नाक उसके चेहरे पर सही तरह से ट्रांसप्लांट कर दी है। महिला बेहतर तरह से सांस ले पा रही है और खुशबू को महसूस कर पा रही है, लेकिन अभी भी उसे यह महसूस नहीं हो रहा है कि उसके चेहरे पर नाक लग चुकी है। इसके लिए हम कुछ समय बाद एक और सर्जरी करेंगे। तो इसी तरह की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के साथ और हमारी वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें।